आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी लोगों का Mahadev classes में स्वागत है। मेरा आज का टॉपिक है डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल। ठीक है, आप सभी से आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी और प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। तो जैसा आप देखते ही समझ गए थे कि हमारा टॉपिक है डॉक्टर श्याम सुंदर डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल। कौन है? डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल। तो ये इन डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म जो था सितंबर 1942 में। कब हुआ था? सितंबर 1942 में इलाहाबाद के सिरसा कस्बे में। किस कस्बे में? इलाहाबाद के सिरसा कस्बे में हुआ था। तो आप सभी लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनका जन्म कब हुआ था? डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था सितंबर 1942 में। और पूछा जा सकता है दूसरा क्वेश्चन कि इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म कहाँ हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था। इलाहाबाद के कौन से कस्बे में? सिरसा नामक कस्बे में इनका जन्म हुआ था। शिक्षा, इनकी जो शिक्षा जो थी ये कलकत्ता स्कूल से हुई थी, Calcutta art and craft school से। तो आपसे पूछा जा सकता है कि श्याम बिहारी अग्रवाल ने कहाँ से शिक्षा ग्रहण की? तो आपका आंसर होगा कलकत्ता कला विद्यालय से। किस, कहाँ से? कलकत्ता कला विद्यालय से। इनके गुरु का क्या नाम था? तो इनके गुरु का नाम था क्षितिंद्र नाथ मजूमदार। इनके गुरु का क्या नाम था? क्षितिंद्र नाथ मजूमदार। ठीक है, जो जिन्होंने जो था कहाँ जो है इलाहाबाद में कला विभाग की स्थापना की थी। कहाँ पर? इलाहाबाद में कला विभाग की स्थापना की थी। किसने? क्षितिजनाथ मजूमदार ने। तो उन्हीं के क्या थे? उन्हीं के ये चेले चेले थे या शिष्य थे। तो यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि श्याम बिहारी अग्रवाल के गुरु कौन थे? तो आपका आंसर होगा क्षितिज नाथ मजूमदार जो थे इनके गुरु थे। अगला क्वेश्चन है सन सन उन्नीस सौ अड़सठ, सन उन्नीस सौ अड़सठ में इलाहाबाद विश्वविद्यालय में ये लेक्चरर बने। ये कब बने? सन उन्नीस सौ अड़सठ में जो है ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय में लेक्चरर बन गए। जब क्षितिनाथ मजूमदार ने जो है अपना पदभार जो है वो समाप्त हो गया तो उसके बाद जो थे ये सन उन्नीस सौ अड़सठ में जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय में जो है ये लेक्चरर बन गए। तो यहाँ से पूछा इन्होंने, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है इन्होंने कहाँ पर अपना शिक्षण कार्य किया? तो इन्होंने जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय में शिक्षण कार्य किया। इन्होंने भारत में एक्रेलिक वास रंग का आविष्कार किया। कैसे, किस रंग का किया? एक्रेलिक वास का। पहले क्या था? जल रंग में वास का आविष्कार किसने किया था? अवनींद्र बाबू ने। लेकिन इन्होंने जो है भारत में एक्रेलिक रंग से जो वास चित्रण होता था उसका विकास किया। किसका? एक्रेलिक माध्यम से जो वास चित्रण होता था। फिर अगला क्वेश्चन है इनके प्रयास से इलाहाबाद विश्वविद्यालय में इन्होंने बीएफए और एमएफए का प्रारंभ किया। किसका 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 प्रारंभ कराया? इन्होंने बीएफए और एमएफए का, एमएफए को प्रारंभ किया। किसको? बीएफए और एमएफए, एमएफए का इन्होंने प्रारंभ किया था। फिर अगला क्वेश्चन है, तो यहाँ से पूछा जा सकता है कि बीएफए और एमएफए जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय में किसके प्रयास से प्रारंभ किया गया है? तो आपका आंसर होगा डॉक्टर श्याम बिहारी अग्रवाल। क्या आंसर होगा? श्याम बिहारी अग्रवाल। फिर अगला क्वेश्चन है, इन्होंने रूप रूप शिल्प रूप शिल्प पत्रिका का संपादन कब किया या कब कहाँ से किया? तो आपसे पूछा जा सकता है। तो इन्होंने जो है कौन सी पत्रिका? रूप शिल्प पत्रिका। कौन सी पत्रिका थी? रूप शिल्प। कहाँ से किया? इलाहाबाद से किया। कहाँ से किया उसका संपादन? इलाहाबाद से। या ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रूप शिल्प पत्रिका का संपादन किसने किया? तो इसका आंसर क्या होगा? श्याम बिहारी, श्याम बिहारी अग्रवाल। क्या होगा? श्याम बिहारी अग्रवाल। ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता, इनका जो प्रमुख चित्र क्या था? इनका जो प्रमुख चित्र था मेले से वापसी। क्या कौन सा था? मेले से वापसी। और ये किस में बना था? ये वास जल रंग में बना था। किस में बना था? वास जल रंग में बना था। तो इसी के साथ मैं अपनी वाणी को, इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। आशा है आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।